बैट जाएए बैट जाएए मैं प्लीज डोंट इंटरॉप प्लीज सिदा मुहन सिंग जी जैसा अर्थ शास्त्री तो नहीं हूँ लेकिन जिस अवस्था मैं से पला बड़ा हूँ तो गरीब किसानों के नदिक से देखा है और इसलिए मुझे वो बड़ा ज्यान तो नहीं है लेकिन छोटी सी चीजों का पता है अगर हम सही दिशा में प्रयास करें तो प्रणाब मैं एक हमारे देश में इस विशे के जानकार है सिमान MS. स्वामिनाफन उनका एक लेटेस आर्टिकल का कोट मैं कहना चाहता हूँ seeds seeds have been shown for agricultural transformation and for attracting and retaining youth in farming. The dawn of a new era in farming is in sight. अब किसान की आए दो गुना हो सकते नहीं हो सकते हैं हम किसान मतलब अगर हम जो हम soil health card के काम को लेकर के चले हैं उसको अगर हम सफलता से लागू करें और किसान soil health card के advisor का अनुसार अपनी जमीन का उप्योग करना शुरू करें प्रोर्टिविटी बढ़ सकती हैं input cost कम हो सकती हैं आज किसान की मुसिवत यह है कि पडोसी ने अगर लाल डिब्बे वाली दवाई दाल दी तो उसको भी लगता है मैं लाल डिब्बे वाली दवाई दाल दू पडोसी ने अगर पीले डब्बे वाली दवाई दाल दी तो वो भी पीले डब्बे वाली दाल द देता हैं पडोसी ने इतने केजी यूरिया डाल दिया तो वो भी उसकी जमीन उसके लिए योग के है नहीं है वो बेचारा उसका अगर हम कोशिश करें हमारी अग्रिकल्चर यूनिवर्सिटीज हमारे अग्रिकल्चर गईट से सारे लोग इसमें लगे और स्वाइल टेस्ट को जहां उसकी जमीन की सीमा समाप्त होती हैं वहां वो एक दो मिटर जमीन बरबाद करता है बाड लगा देता है एक मिटर उधर वाले की जाती है एक मिटर इधर वाले की जाती है अगर वो दोनों मिल करके टिंबर की खेती करें पैड लगा दें तो पंदरा बिस साल में प प्रिशी के साथ फिशरीज, पॉल्ट्री, एनिमल हस्बंड्री, मिल्क प्रोडॉक्शन, दूसरा वैल्यू एडिशन, इंकम बढ़ाने के लिए जरूरी नहीं है कि एग्रो प्रोड़क्ट ही बदे, वैल्यू एडिशन से, अब अभी हमने एक निरने किया, कोका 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 को मिक्स करिए, और मुझे खुशी है कि अभी महाराश्य गोवर्मेंट के साथ उनका एग्रिमेंट हुआ, और विदर्व के अंदर जो संत्रा पैदा होता है, वो संत्रा अब कोका कोला के अंदर 5% मिक्स होगा, तो विदर्व का किसान का संत्रा भीकने में कोई दिक्त नहीं आएगी, जो हमारे किसान, हमें वैल्यू एडिशन की दिशा में प्रयास करना होगा, और इसलिए अगर हम आलू किसान बेचता हैं, तो कम कमाई होती हैं, लेकिन वेफर बना करके बेचता हैं, तो ज़्यादा कमाई होती हैं, हरी मिर्ची बेचता हैं, तो कम कमाई होती हैं लेकिन लाल मिर्ची का पाउडर बना करके बेचता है तो जादा की मुद्व मिलती है हम लोगों ने वैलू एडिशन पर बल देना शुरू किया है जिसके अकाना हमारी किसान की इंकम में बडोतरी होना पूरी तरह लाजमी है उसी प्रगान से ब्लू इकानों में हमारे हमारे जो सागर खेडू है जो हमारे फिशरिस में हमारे फिशर्मेन लगे हमारे समूदरी तरपर सीवीड की खेती पूरी संभावना है आज दुनिया में फार्मासिटिकल के मैनुफेक्टरिंग में बेस मेटरियल के लिए सीवीड बहुत बड़ी ताकत बनके उपरा है हमारे फिशर्मेन के परिवार समूदरी तरपर आराम से सीवीड की खेती कर सकते हैं और वो सीवीड की मार्केटिंग और हमारे फिशर्मेन की इंकम भी हम बढ़ा सकते हैं कहने का ताथ पर यह galaxy है कि हम जो सोचते हैं कि agriculture सेक्टर में हम किसानों के आयब बढा नहीं सकते हैं यह निराशा का कोई कारण नहीं है अगर हम वज्जानिक तरीके से उसी प्रकार से उसी प्रकार से नेशनल एगरिकल्चर मार्केट आज नेशनल एगरिकल्चर मार्केट के दोरा ए प्लेटफरम के दोरा किसान अपने गाउं में बैढ़ करके यह ताय कर सकता है कि अगर महराज सगे अंदर उसकी पैदावर की कीमत जादा है वहाँ बेच सकता है 14 एप्रिल बाबा साब आम बेड़कर की जन्म जहिंती पर ये सरकार इसको लॉंच करने जा रही है किसान अपनी जहाँ जादा कीमत मिलेगी वहाँ मार्केट में जाने के लिए उसको सुविधा मिलने वाली है कहने का तात्वर ये है कि हम किसान की आए हमारे यहाँ दुनिया में दुनिया में हनी का बहुत बड़ा मार्केट है लेकिन भारत में हमारे किसी छेत्र में हनी भी को वैज्यानिक तरीके से कोई प्रयास नहीं हुआ रजिस्टेशन तक अवेलेवल नहीं है हमने इसका बल दिया है अगर उस पर हमारा किसान काम करता है और हनी भी को विगड़ने का सवाल नहीं होता है लंबे अर सर से तक रहता है हमारे किसान की इंकम में वो अतिरिक्त बढ़ोतरी कर सकता है हमने किसान की इंकम बढ़ाने के लिए और पहलों पर बल देने के दिशा में हम प्रयास कर रहे है चेर्मेंस्री यहां पर स्वच्छता की चर्चा हुई और यह कहा गया अगर यह काम तो हमारे थे में भी चलता था हमने किसी चीज़ की बात नहीं कि यह सब आपी की देन है हम कभी ख्लेम नहीं करते हैं हमारे देन आपी की देन है कि आज हमको दिन रात महनत करके स्कूलों में 4 लाख टॉलेज बनाने पड़े आपने अगर बना करके दिया होता तो काम हमारे काम हो जाता और इसलिए कोई यह नहीं कहता कहने का ताथ पर यह समस्यां पुरानी है समस्यां नहीं नहीं है समस्यां का समाधान करने के प्रयास अभीरत चले हैं हर किसी ने अपने अपने समय उसमें कोई जोड़ने का प्रयास किया है उस समय की स्थिति के अनुसार अवेलेबिल डिसोर्सिस के अनुसार हमने भी एक प्रयास किया है और यह खुशी की बात है देखे नाइंटीन एटी सिक्स में सेंटर रूलर सनिटेशन ट्रोग्रेम आया था तब से लेकर के रेकॉर्ड पर इन चीज़े अवेलिबल है उसके बावजुद भी हम अभी तक परिणा प्राप्त नहीं कर सकते परिणा प्राप्त करना है तो हमने जनांदोलन खड़ा करना पर है और मैं आज इस बात को संतोष के साथ कह सकता हूँ कि आज स्वच्षता ये जनांदोलन बनने की दिशा में जा रहा है हमारी संसन्ने देश आदाध होने के बाद कभी भी स्वच्षता पर डिबेट नहीं की थी पहली बार इस देश में पार्लामेंट ने दो दो तिन तिन γंटे तक स्वच्षता पर चर्का की हो सकता है सरकार के आलोचरा हुई होगी लेकिन कम से कम इस सदन के लोग उस सदन के लोग इस बात पर सेंसिटाइज हुए हैं कि आप इसको ऐसे नहीं रहने देना चाहिए बदलना चाहिए एक अच्छा माहूल बन रहा है हम सब उसको बल कैसे दे उस दिशा में सोचे कोई द पड़े वो जन सामाने का विश्य बन जाए लेकिन हमें करना होगा और जब तक हम इसको नहीं करेंगे हम ने अभी शहरों की एक चैलेंजिंग मोड में कॉम्पटिशन शुरू कि उसका परणाम ही आया है अर्बन मिनिस्ट्री कर रही है आज शहरों में उस शहर की मिनिस्ट्री पर दमाव डाल रहा है कि क्या बात है यह स्वच्छता के इंदर बना रसक्यों अजर नहीं आ रहा है जनता का प्रेशर बढ़ रहा है यह बढ़ना चाहिए यह बढ़ना चाहिए और मैं तो चाहता हूँ आप भी जहां जहां हो आप भी यह प्रेशर बढ़ा इस सरकार उस सरकार का नहीं हो सकता है मेरे सभी मानिय सदसेगन यह हम सब का होना है मैं देख रहा हूँ मिडिया हाउस, दुनिया भर के विशय में हमारी आलोचना करते हैं, सरकारों की आलोचना करते हैं, ये एक विशय ऐसा है कि देश का मिडिया पांटनर बना है, कहीं ने कहीं मिडिया के लोग इस काम को कर रहे हैं, खुद कारिकम कर रहे हैं, खुद उसको प्रमोट कर रहे हैं इसको एक हम सबका कारकम बनाएंगे तो देश के और देश को पूरिजम बढ़ाने के लिए काम आएगा और स्वचता जो पूजी पत्यों का विरोध करते हैं उनके लिए तो यह सबसे पहले करने जैसा काम है क्योंकि WHO का रिपोर्ड कहता है International Agency का रिपोर्ड कहता है एवरेज 7000 रुप्या दबाई में खर्च होता है अगर ये उसकी बिमारी जाएं इसके कारण कितने बड़ी सेवा होगी और मैं मानता हूँ ये काम ऐसा है जो हमने किसी भी प्रकार की बनत्में सिवाए जिनोंने किया है उससे हम आगे बढ़ाएं जितना किया है उसको और अधित करें इस रूप में हम करेंगे तभी इस देश को अभी मैं 36 गड़ गया हूँ कि मैंने मां के पैर चुई आधिवासी मां पड़ी लिकिने 90 प्लस उमर है उस मांने अपनी तीन बकरियां बेच करके टॉयलेट बनाया उस गाओं में वो पहली महिला थी जिसने टॉयलेट बनाया हम लोगों के लिए इससे बड़ा इस्पिरेशन क्या हो सकता है और किये मैं चाहूंगा इसको सरकारी कारकम पक्षका कारकम यह सरकार वो सरकार की सीमाओं में न बांदे उसको देश हित के लिए सोचे और उसको अगर हम बनाएंगे तो मैं समझता हूं कि बहुत अच्छा होगा कल हमारे सितराम जी जो उनका बेजिक फिलोसोफी है उसको कल सब्सक्राइब इसे के इतने एक्जेंशन तिकना फ़लां पाता आंकड़ा कहां से लाए वो तो भणवान जाता है तुए तो आंकड़ा में डूनदा मुझे मिला नहीं तो मुझे बाद में दिखा दे नंगे वह आंकड़ा लेकिन में बताना चाहता हूं मैं वह आकड़े की जरा बताना चाहता हूँ यह जो टैक्स एक्जम्शन है जरा हम देखें 10,350 करोड रुपी है एक्जम्शन इसमें दाल और सबजी में क्या हम उसका विरोध करेंगे अठावन सो करोड रुपिया एक्जम्शन किसके लिए चीनी के लिए शरद रावा के बगल में बैटे सात्र समझा जेंगे आप 19,120 करोड रुपिये एक्जम्शन किसके लिए जम्मु कश्मीर, हिमाचल, उत्राखन उनके उद्योगों के लिए नौर्थ इस के लिए कि हम उसका भी जुरोद करेंगी क्या मैं समझता हूं कि कभी कभार बारी क्योबे जाएंगे तो हमें पता कलेगा कि हमारे जो जीन बातों को लेकर कि आपको चिंता हो रही है यही सरकार है कल अरून की ने बड़े विस्तार्ट से बताया और फाइनांस की चर्चा होके तो बताएंगे कि हमने टैक्स किस पर लगा रहे है और टैक्स से मुक्ति किसको दे रहे है दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा और इसके लिए और जो चीज़ें हमें विरासत पे दी है कभी आपने बाहर से समर्थन करके सरकारे चलाई उसने जो विरासत पे दी है आज उसी को सफाई करने में हमारा दम उखड़ रहा है और इसलिए मैं समाप्त करने से पहले एक मशूर शायर निदा फादली की जो बात है अभी अभी उनका स्वरग्वास होगा उनकी बात कहकर के मेरी बात मैं समाप्त करूँगा सफर मैं धूप तो होगी सफर मैं दूप तो होगी जो चल सको तो चलो सभी है भीड में सभी है भीड में तुम भी निकल सको तो चलो सफर मैं धूप तो होगी जो चल सको तो चलो सभी है भीड में तुम भी निकल सको तो चलो किसी के वास्ते किसी के वास्ते राहे कहां बदलती है किसी के वास्ते राहे कहां बदलती है तुम अपने आपको खुद ही बदल सको तो चलो यहां यहां किसी को कोई रास्ता नहीं देता मुझे गिराके अगर तुम संभल सको तो चलो मुझे गिराके तुम संभल सको तो चलो यही है जिन्दगी यही है जिन्दगी कुछ ख्वाब चंद उम्मीदे इनी खिलोने से तुम भी बहल सको तो चलो सफर में दूप तो होगी जो चल सको तो चलो सभी है भीड में तुम भी निकल सको तो चलो बहुत बहुत धन्यवाद